हाय गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप सभी का pihu prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। आज के वीडियो में है ना पांच ऐसे टिप्स दूंगी जो है ना breastfeeding मदर्स के लिए गर्मियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे, इसलिए वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला, अंत तक बने रहिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि breastfeeding से पहले आपको एक गिलास पानी पीना है और breastfeeding के बाद एक गिलास पानी पीना है, क्योंकि breastfeeding के दौरान है ना पानी है ना बच्चा ज़्यादा पी लेता है, इसलिए आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। सेकंड चीज़ आपको ये ध्यान में रखनी है कि एटलीस्ट आपको दिन में दो फ्रूट ज़रूर खाना है। इससे जो भी विटामिन मिनरल्स लॉस होंगे ना गर्मियों में पसीने के थ्रू, वो आपके शरीर में अच्छे से बने रहेंगे, जिसकी वजह से ब्रेस्ट मिल्क भी अच्छा रहेगा। अगर आप थोड़ा खट्टे फल्स खाओ जैसे कि मौसमी, संतरा, तो इससे आपका जो ब्रेस्ट मिल्क है वो भी बहुत अच्छा रहेगा। अगर आम खा रहे हो तो दिन में एक ही आम खाइएगा, वो भी दो घंटा तीन घंटा पानी में भिगोया हुआ। आम भी एक अच्छे फल है, आप खा सकते हो, पर एक ही खाइएगा। इससे आपके ब्रेस्ट मिल्क में भी अच्छा फ्लो होगा और इससे ज़्यादा मत खाइएगा क्योंकि आम में ऑलरेडी गर्मी ज़्यादा होती है, तो फिर आपके शरीर पे भी वो फोड़े फोड़े निकलते हैं ना, वो निकलने लगेंगे। आप वाटरमेलन ले सकते हैं, उसके अंदर पानी की जो मात्रा है बहुत अच्छी होती है। और पपैया, खरबूजा, ये सारे फल्स आप खा सकते हो। दिन में दो फल एटलीस्ट खाइए, इससे आपके जो अंदर मिनरल्स और विटामिन्स की जो कमी हो जाएगी वो पूरी हो जाती है, भर भर के आती है अच्छे से। तीसरी चीज़, अगर आपको ज़्यादा गर्मी हो रही है तो आप घर का ताज़ा लगाया हुआ दही का बटर मिल्क ले सकते हैं। इससे आपके शरीर में भी ठंडक महसूस होएगी और, और जो दही है उसके अंदर गुड बैक्टीरियाज होते हैं, उसके वजह से आपके जो डाइजेशन है उसमें भी फ़ायदेमंद रहेगा। क्योंकि गर्मियों में ना ज़्यादा खाने का मन नहीं करता है और जो डाइजेशन है वो भी अच्छा नहीं होता है, लूज़ मोशन होने के जो चांसेस है वो ज़्यादा होते हैं गर्मियों में। इस वजह से अगर आप दही भी लो, दही लोगे ना तो आपका जो डाइजेशन है बहुत अच्छा रहेगा। चौथी चीज़ ये है कि अगर आपको ज़्यादा गर्मी होती है और ज़्यादा पसीना निकलता है तो आपको एक चीज़ करना है, रात के समय में मटके का पानी निकाल के आपके पाँव को डिप करके रखना है। इससे ये होगा कि ना आपके शरीर में जो गर्मी है वो निकल जाएगी और पिंपल्स वगैरह आ रहे होंगे वो भी निकल जाएंगे। और अगर आपको पाइल्स की तकलीफ़ है तो वो भी ठीक हो जाएगी, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान जो पॉटी होती है ना वो थोड़ी हार्ड होती है, इसके वजह से कई मदर्स को ना पाइल्स की तकलीफ़ हो जाती है। अगर आप ये करोगे ना तो आपको पाइल्स की तकलीफ़ भी नहीं रहेगी और प्लस आपको गर्मी भी नहीं महसूस होगा, पिंपल्स भी नहीं होंगे और ज़्यादा पसीना भी नहीं आएगा।
और लास्ट टिप की है ना, कई लोग पूछते हैं कि क्या मैं एसी कूलर चला के सो सकती हूँ या फिर पंखा के नीचे सो सकती हूँ क्या? आप सो सकते हैं। एसी का टेम्परेचर 22 टू 27 के बीच में ही रखिएगा, ये ओके टेम्परेचर है बच्चे के लिए भी और आपके लिए भी। कूलर भी चला के सो सकते हैं और पंखा भी। गर्मी में आप जैसे भी रहो लेकिन सेफ रहो। और लास्ट में आपको एक टिप दूंगी, जब भी आप breastfeeding कराओ ना उससे पहले अपने ब्रेस्ट को हल्का सा पोंछ ले, क्योंकि है ना आपका जो पसीने के वजह से वहाँ का टेस्ट अलग हो जाता है, इस वजह से बच्चा जल्दी है ना निप्पल को पकड़ता नहीं है। आ, जैसे ही आप breastfeeding के लिए लो, वहाँ का एरिया अच्छे से थोड़ा सा पोंछ दो, इससे बच्चा भी अच्छे से कंफर्टेबली दूध पी पाएगा। फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं तक था। होप सो आज का वीडियो पसंद आया रहेगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव्स के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं pihu prince, यहाँ तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद।